जैसा कि दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं, मैं paytm पे यहाँ bank balance check कर रहा हूँ। Unable to check balance का एक एरर आ जाता है बार बार, यहाँ पे मैं कई बार ट्राई कर चुका हूँ, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को दोस्तों हम फिक्स करेंगे आज की इस video में। अगर आप paytm से अपना बैंक का balance check कर रहे हैं तो आप किस तरीके से इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पे इस तरीके से हटा दीजिए, ठीक है, बैकग्राउंड से हटाएंगे। उसके बाद सिंपल से आप अपने प्ले स्टोर पर जाइए, यहाँ पर आपको paytm को सबसे पहले यहाँ पर अपडेट करना होगा, ठीक है। अगर आपका अपडेट है तो यहाँ पर आप लिखा होगा ज्वाइन the beta, join पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे बीटा में आपको इसे ले लेना होगा, ठीक है। कुछ समय बाद ये आपको बीटा टेस्टिंग में मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप इस तरीके से बैक जाइए, आप फिर से प्ले स्टोर पे जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे ये देखो बीटा में आपका आ गया है, जैसे कि मेरा आ गया, आपका भी आ जाएगा बीटा में, ठीक है। इसमें बीटा में होता क्या है, आपको जो भी लेटेस्ट फीचर होते हैं वो मिल जाते हैं, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, सिंपल से अपने paytm को दबा के रखेंगे, ऐप इन्फो खुलेगी, रिमूव अनइंस्टॉल, ठीक है, शेयर, तो ऐप इन्फो पे क्लिक करना है, ठीक है। इसे यहाँ से फोर्स स्टॉप कर दीजिए, स्टोरेज यूज़ पे क्लिक करके यहाँ पे क्लियर कैच होगा, ये आप कर दीजिए और कुछ भी यहाँ छेड़ना नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ से आप बैक जाइए, उसके बाद आप अपने मोबाइल का पावर वाला बटन दबाएंगे, ठीक है, उसे आप फ़ोन को रीस्टार्ट कर देंगे, ठीक है, ये रीस्टार्ट होगा, इसे आप रीस्टार्ट कर देंगे। उसके बाद सिंपल से आपको क्या करना है, सिंपल से आप अपने फिर से paytm में जाइए। चलिए हम paytm में चलते हैं। जैसे कि मैं paytm में यहाँ पे आ चुका हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे आपको bank balance check करने के लेफ्ट हैंड साइड कॉर्नर पे जो आपकी प्रोफाइल होगी इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप वहाँ पे क्लिक करेंगे, इसे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है, यहाँ पे लिखा होगा पेमेंट सेटिंग, इस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ क्लिक करते हैं, यहाँ पे होगा UPI and link bank account, इस पर आपको क्लिक करना होगा और check balance पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमारी स्क्रीन थोड़ा काली हो गई होगी तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ पे अपना यूपीआई आईडी डाल देनी होगी, यानी कि पिन आपको डाल देना होगा, एम पिन। एम पिन डालने के बाद नाइन के जस्ट नीचे आपको सही का टिक होगा, उस पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही वहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे इस तरीके से आप देख सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से आप अपने बैंक का balance check कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे करके आपको विद प्रूफ दिखाया है, ठीक है। यहाँ पे आपका फिर भी नहीं हो रहा है, जैसे कि मेरा तो यहाँ पे हो गया है, आपका नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आप राइट हैंड साइड कॉर्नर पर थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ तीसरे नंबर पे होगा डिसेबल यूपीआई, इसे आपको डिसेबल कर देना होगा और फिर से आप इसे रीएक्टिवेट कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो भी आप paytm से बैंक बैंक का balance check कर रहे हैं वो चेक हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैं इस video में विदा लेता हूं। जय हिंद, वंदे मातरम।